नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं भाई आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बहुत सारे games and sports को आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, ट्रैक एंड फील्ड की वीडियो हो, चाहे फुटबॉल की वीडियो हो, चाहे उनके एमसीक्यूज हो, तो जिन्होंने भी नहीं देखी हो जाके देखो और प्यार दो। रिसर्च की वीडियो हो चाहे, तो आज volleyball से रिलेटेड हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो volleyball को पढ़ेंगे, उससे जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे करेंगे। तो चैनल को भैया एक निवेदन, विनती या कुछ भी कह लीजिए कि सब्सक्राइब कर लो, ये ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये आप कर लोगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी और मिस नहीं होगी वीडियो। कोई Information है, कोई भी इंडिया में Physical Education में वैकेंसी आती है, उसके सिलेबस के रिगार्डिंग कोई डिस्कशन हो गया तो यही होता है, इसी चैनल पे होता है। तो this is all your channel, तो सब्सक्राइब it fast. चलिए volleyball की शुरुआत करते हैं। volleyball में क्या क्या हमें पढ़ना है, किस तरीके से इसकी शुरुआत है, तो volleyball में क्या क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं वो भी हम डायरेक्टली फटाफट से ले लेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात करें तो इंटरनेशनल फेडरेशन की बात कर लेते हैं कि अंतरराष्ट्रीय फेडरेशन volleyball की, इससे क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो फीबा जिसे बोलते हैं या फीबा डायरेक्टली FIVB बोल देते हैं कभी कभार आप, तो ये आपके फेडरेशन इंटरनेशनल है डी volleyball FIVB अप्रैल 1947 में बनी थी। उसके साथ साथ में आपके हेडक्वार्टर की बात करें तो लोसाने स्विट्जरलैंड में है। उसके साथ साथ में प्रेसिडेंट की बात करें तो एरे ग्रेका आपके प्रेसिडेंट देखने को मिलेंगे। ये इंटरनेशनल फेडरेशन की बात हो गई, नेशनल फेडरेशन की भी बात कर लेते हैं। तो इसको याद रखने के लिए आप डायरेक्टली करते हैं कि जब भारत आजाद हुआ था तो इंटरनेशनल अंतरराष्ट्रीय लेवल पे फेडरेशन बनी थी। जब भारत आजाद हुआ था तो अंतरराष्ट्रीय लेवल पे फेडरेशन बनी थी। आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं 1947। उसके बाद में अगर हम बात करें नेशनल फेडरेशन की भारत की, तो volleyball federation of India VFI इसकी फुल फॉर्म है, volleyball फेडरेशन ऑफ इंडिया 1951 में। जाहिर सी बात है पहले कौन सी बनेगी, इंटरनेशनल फेडरेशन बनेगी 1947, 1947, और 47 के जस्ट चार साल बाद आपको volleyball का आपको देखने को मिल रहा है नेशनल फेडरेशन। हेडक्वार्टर कहाँ है भैया? चेन्नई तमिलनाडु में है। प्रोफेसर अच्युता समानता, ये आपके अच्युता समानता आपके प्रेसिडेंट हैं करंट में देखा जाए तो, ठीक है। उसके बाद में अगर फर्स्ट अर्जुन अवार्ड की बात करें तो A Palani Swami first Arjun award. Arjun award की शुरुआत कब हुई थी? 1961 में हुई थी पहली बार अर्जुन अवार्ड। उसके बाद में first Dronacharya award A Ramana Rao. Raman Rao की अगर हम बात करें तो आप द्रोणाचार्य अवार्ड की बात करें तो द्रोणाचार्य कौन थे? गुरु थे। तो यानी कि हम यूं कह सकते हैं कि ये कोचेज को दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड है।
ठीक है, तो कोचेस के लिए जो सबसे बड़ा अवार्ड है वो कौन सा है? द्रोणाचार्य अवार्ड, जिसकी स्थापना कब हुई थी भैया? 1985, 1985 में पहली बार शुरुआत करी गई थी इसकी। अब बात कर लेते हैं प्लेइंग एरिया के बारे में, volleyball का प्लेइंग एरिया, इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो प्लेइंग एरिया इंक्लूड होता है जिसमें आपका प्लेइंग कोर्ट जिसे बोलते हैं और फ्री जोन होता है आपका अलग। उसके बाद में it shall be rectangular in size और सिमेट्रिकल होता है, यानी कि सिमेट्रिकल किसे बोलते हैं, जैसे कि ये आपका एक सर्किल है, इसको अगर मैं बीच से बांट दूं तो ये एक और ये दो, ये दोनों एक दूसरे के सिमेट्रिकल है। उसी तरीके से अगर मैं यूं कह लूं कि ये आपका volleyball का कोर्ट है, इसको बीच में से काट दूं तो एक और दो, ये दोनों एक दूसरे के सिमेट्रिकल एक जैसे ही देखने को मिलेंगे, चाहे इसको देख लो चाहे इसको, मेरा कान इधर से पकड़ लो चाहे इधर से, एक ही देखने को मिलेंगे। ठीक है भाई, तो ये सिमेट्रिकल होते हैं दोनों के दोनों। volleyball, ये आपका कोर्ट देखने को मिल रहा है, volleyball कोर्ट, बीच में आपको देखने को मिलेगा नेट, दोनों तरफ आपको एंटीनाज देखने को मिलेंगे। यहीं से क्वेश्चन आता है एंटीना का कलर क्या होता है, तो रेड एंड व्हाइट कलर का आपका एंटीना रहता है, रेड एंड व्हाइट कलर का आपका एंटीना रहता है। इस एंटीना से भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कितना रहता है इसका साइज, तो 1.80 मीटर इसकी रहती है आपकी लंबाई, जिसमें से अगर हम बात करें तो यहां से यहां तक यानी कि पूरे टोटल नेट की हाइट कितनी रहेगी, एक मीटर रहेगी। नेट नेट की जो चौड़ाई रहती है, विथ रहती है, वो एक मीटर रहती है, वन मीटर। तो वन मीटर आपकी नेट की हाइट, और साथ ही साथ में कितना बच गया, पॉइंट एट, तो पॉइंट एट मीटर आपके क्या रहेगा, 0.8 मीटर आपका नेट ऊपर, नेट के ऊपर आपका एंटीना रहेगा। इसको भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये आपका volleyball कोर्ट देखने को मिल रहा है। volleyball कोर्ट में अगर देखा जाए तो ये एक और ये दूसरा कोर्ट, उसके साथ साथ में अगर हम बात करें तो यहां पर आपको देखने को मिलेगी एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर और पांच नंबर, ठीक है। अब टोटल कितने प्लेयर हो गए भैया, छह प्लेयर हो गए, छह नंबर यानी कि छह प्लेयर हो गए। तो सिक्स और सिक्स दोनों तरफ छह छह प्लेयर। आप यहां सर देख, देखोगे अगर अक्सर तो यहाँ पे स्कोरर टेबल होती है, एक तरफ आपकी टीम बेंच ए के लिए और टीम बेंच बी के लिए बेंच लगी होती है, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। अब यहाँ पर थोड़ा सा और आगे चलते हैं, दोनों तरफ पोस्ट होते हैं, एक पोस्ट यहाँ एक पोस्ट यहाँ, बीच में आपका नेट जिस पोस्ट पे गड़ा रहता है। जो बीच वाली लाइन है इसको सेंटर लाइन बोलते हैं, उससे आगे की तरफ जो है उसको अटैक लाइन बोलते हैं, और फिर आपकी डायरेक्ट देखने को मिलता है सर्विस जोन, इसको हम एंड लाइन बोलते हैं, लास्ट वाली को एंड लाइन बोलते हैं। अब यहां पर आपको एक चीज देखने को मिलेगी, क्वेश्चन आएगा कि ये पूरा का पूरा कोर्ट कितना रहता है, तो volleyball कोर्ट शुरू से एंड तक कितना रहता है, यहां से यहां तक, तो 18 मीटर, 18 मीटर इसकी क्या रहती है, एक ओर से दूसरी ओर की लंबाई 18 मीटर। चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई रहती है वो रहती है 9 मीटर। तो अगर मैं कहूं कि 9 दूनी 18 होता है तो गलत तो होगा नहीं, यानी कि हम देखें तो दो कोर्ट को अलग अलग काट दें, कोर्ट ए और कोर्ट बी, तो दोनों एक ये स्क्वायर बन जाएगा और एक ये स्क्वायर बन जाएगा, है कि नहीं। मैं दो स्क्वायर ले लूं, एक स्क्वायर ऐसे बना दूं, एक स्क्वायर ऐसे बना दूं, दोनों को जोड़ दूं और दोनों को जोड़ के volleyball कोर्ट तैयार हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? हो जाएगा, क्योंकि सबके यहां पर बराबर होती है। एक स्क्वायर अगर ले लूं, सपोज करो अगर यहां पर सबसे आसान जो तरीका है याद करने का वो इसी को है। यहां पर देखो, एक मैंने एक स्क्वायर ले लिया है। स्क्वायर क्या होता है, जिसके चारों कोनों के मतलब कि चारों लाइन बराबर होती है। तो 9 मीटर, 9 मीटर, ये भी 9 मीटर, ये भी 9 मीटर और ये भी 9 मीटर, ठीक है। वैसा ही एक स्क्वायर मैं यहाँ पे ले लेता हूं, वैसा ही एक स्क्वायर मैंने यहाँ पे ले लिया, इसके भी 9 मीटर, इसका भी 9 मीटर, इसका भी 9 मीटर और इसका भी 9 मीटर। अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं, अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो आप यहां पर देखेंगे, हाँ भाई, अगर मैं यहाँ पे ये दोनों को जोड़ दूं तो ये ऐसे नहीं बन जाएगा। दोनों को जोड़ दिया तो यहाँ पे 9 मीटर था, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये 18 हो जाएगा। तो 18 लंबाई, चौड़ाई कितनी 9, यही आपका 18 बाई 9, यही क्वेश्चन पूछा जाता है। यही volleyball कोर्ट बन गया नहीं बन गया, तो यही है आपका, ठीक है। तो आपसे अगर पूछे कि सेंटर लाइन से आपका अटैक लाइन इसके बीच में कितना गैप रहेगा, तो आपका 3 मीटर का गैप रहेगा, 3 मीटर का गैप रहेगा। ये क्वेश्चन आता है आपका एग्जाम में। तो अब यहां पर देखो ध्यान से, यही क्वेश्चन जो मैंने आपको पीछे बता दिया यही लिखा हुआ है। लेंथ कितनी भैया 18 मीटर, विड्थ कितनी 9 मीटर, और जो आपकी मोटाई रहती है, लेन की मोटाई कितनी रहती है 5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट वन, आगे चलते हैं। अब पोल के ऊपर बात कर लेते हैं। पोल का कलर क्या रहता है भैया? पोल का कलर रहता है व्हाइट कलर का। जो ये पोल रहेगा ये आपका क्या रहता है भैया, व्हाइट कलर का रहता है। और उसके साथ साथ में हाइट कितनी रहेगी, 2.55 मीटर रहेगी। और अगर पोल की हम डिस्टेंस की बात करें तो वन इलेवन मीटर, 11 मीटर दोनों पोल्स के बीच के डिफरेंस देखने को मिलेगा, 11 मीटर। उसके साथ साथ में साइड टू साइड अगर हम बात करें आपकी pole to side line, side line और पोल के बीच में कितना, 1 मीटर का डिस्टेंस रहता है भैया। उसके बाद नेट की बात करें तो नेट में आपके, नेट में अगर सर आपने वो पोल में नहीं बताया, पोल में मेंस और वुमेन्स का, अरे पोल तो फिक्स रहता है, नेट ऊपर नीचे कर सकते हो ना, पोल तो फिक्स है, नेट को ऊपर नीचे कर सकते हो, तो मेल खेल रहे हैं तो नीचे ऊपर कर सकते हो, ठीक है, मेल खेल रहे हो फीमेल खेल रहे हो, इसीलिए नेट की हाइट होती है, पोल की हाइट नहीं होती है, ठीक है। तो हाइट अगर हम नेट की बात करें तो मेंस की रहती है 2.43, 2 4 3, क्या बात कर रहे हो सर, 2 3 4 होता तो सही रहता, कोई बात नहीं, 2 4 3 यानी कि 2.43 मीटर। और वुमेन्स के हाथ रह, रहती है 2 2 4, ये सही है सर, 2 2 2 2 को जोड़ेंगे तो 4 हो जाएगा, हाँ ठीक है, तो वुमेन्स इज ऑलवेज राइट <laughs> ठीक है, तो 2 2 4 यानी कि 2.24 मीटर आपके विमेन्स के, आपके नेट की हाइट और मेंस की हाइट यहाँ पर डायरेक्टली देखने को मिलेगी कितनी, 2.43। विड्थ की बात करें, चौड़ाई यानी कि आपके यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, तो 1 मीटर था, मैंने आपको पीछे बताया भी था एंटीना, वो 1 मीटर था कि नहीं था। और लेंथ की बात करें तो लेंथ कितनी रहेगी भैया नेट की, तो ये रह सकती है 9.5 मीटर से लेके 9.50 से लेके 10 मीटर तक रह सकती है भैया, 10 मीटर, ठीक है, मैक्सिमम 10 मीटर तक रह सकती है, कम भी रह सकती है 9.5। एंटीना ये बोला था मैंने आपसे, एंटीना की टोटल हाइट कितनी रहेगी एंटीना की, तो 1.80 मीटर, और 1 मीटर तो भैया नेट में ही रह जाता है ये, तो point zero point eight zero metre आपका कितना रहेगा, ऊपर चले जाएगा। डायमीटर कितना रहेगा आपका, 1 सेंटीमीटर, खाली 1 सेंटीमीटर, इतना सा उंगली के बराबर, ठीक है। और 1 मीटर इनसाइड द नेट, 80 आपका सेंटीमीटर आउटसाइड द नेट. उसी के साथ साथ में अगर हम बात करें आपकी, तो रेड एंड व्हाइट कलर का रहता है ये, और 10 सेंटीमीटर आपका क्या रहता है व्हाइट, और 10 सेंटीमीटर रेड रेड रहता है। अगर ये भी पूछ ले आपसे तो ये भी पता होना चाहिए कि 10 सेंटीमीटर आपका रेड और 10 सेंटीमीटर व्हाइट रहता है, ठीक है। उसके बाद में बॉल की बात कर लेते हैं, तो बॉल की अगर हम डायरेक्टली बात करें कि वो बॉल का वेट कितना रहता है, वजन कितना रहता है, तो 260 से लेके 280 ग्राम तक रहता है, ठीक है। मेंस और वुमेन्स दोनों का सेम ही रहता है। उसके बाद में अगर हम बात करें आपके सरकमफ्रेंस की, तो 65 से लेकर 67 सेंटीमीटर ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में। एयर प्रेशर की बात करें तो आपका 0.44 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर से लेकर 0.0.45 केजी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपका क्या रहता है बॉल और उसका एयर प्रेशर, उसका वेट, सरकमफ्रेंस, ये बताया। प्लेयर्स की संख्या बात कर लेते हैं भैया, प्लेयर से क्या क्या क्वेश्चन पूछे। तो volleyball में आपके 6 प्लेयर्स देखने को मिलेंगे और 6 एक्स्ट्रा, यानी कि 12 प्लेयर टोटल देखने को मिलेंगे हर टीम में। जो इनका रोटेशन रहता है वो क्या रहता है भैया, क्लॉकवाइज रहता है, याद रखना क्लॉकवाइज, ये इंपॉर्टेंट है। जो खिलाड़ी दौड़ते हैं ट्रैक में वो एंटी क्लॉकवाइज दौड़ते हैं और यहाँ पर आपका क्लॉकवाइज चीजें देखने को मिलती हैं। ये कुछ आपके इक्विपमेंट्स कह सकते हैं, गियर्स रह सकते हैं जो आपके volleyball के खिलाड़ी, जैसे कि बॉल हो गई, शूज हो गए, नॉन मार्किंग शूज हो गए, उसके साथ साथ में आपकी टी शर्ट हो गई, शॉर्ट्स हो गई और साथ में आपके नी कैप्स हो गए, ये सारी चीजें रहती हैं। तो ये आपके खिलाड़ी देखने को मिल रहे हैं। इसमें आपको लिबरो भी देखने को मिलेगा जो अलग ही कपड़े पहन के रहते हैं, यानी कि लिबरो की ड्रेस अलग रहती है। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखो कि जो रोटेशन होता है वो ऐसे नहीं होता, ऐसे होता है, ठीक है, ऐसे होता है डायरेक्टली। कैसे होता है? पीछे मैंने आपको क्या बताया, रोटेशन कैसे होगा, क्लॉकवाइज होगा, यानी कि घड़ी की दिशा में। अब घड़ी कैसे चलती है, ये घड़ी है तो घड़ी ऐसे नहीं चलती है क्या, ये सुई है, ये सुई है, ऐसे ऐसे घूमती है ना, तो ये भी रोटेशन इस तरीके से चलेगा, ठीक है, ये इस तरीके से रोटेशन होगा। तो टीम हिट्स की बात कर लेते हैं। तो टीम हिट्स की बात करें तो team is entitled maximum of three hits, तीन बार ही हिट कर सकते हैं, उसके बाद दूसरे पाले में जानी चाहिए वो। मैक्सिमम कितनी बार है, तीन बार है। ये क्वेश्चन आया था इस बार एग्जाम में। The player may not hit the ball two times consecutively, यानी कि एक प्लेयर दो बार बॉल को नहीं टच कर सकता, पाले में डालनी पड़ेगी भाई, दूसरा वाला प्लेयर कर सकता है, यानी कि तीन बार तीन प्लेयर कर सकते हैं, तीन प्लेयर, लेकिन एक ही प्लेयर बार बार मैंने ही उछाल ली, मैंने ही आपकी डायरेक्ट बना दी, ऐसे नहीं होती है चीजें, ऐसे नहीं चलेगा, समझ रहे हो। उसके बाद में ऑफिशियल्स की संख्या अगर हम देखें तो एक रेफरी देखने को मिलेगा, उसके साथ साथ में दो आपके सेकंड रेफरी सेकंड रेफरी देखने को मिलेगा दूसरे नंबर पे, फिर आपके चैलेंज रेफरी हैं, रिजर्व रेफरी होते हैं, स्कोरर होते हैं, और फोर या टू लाइन जज हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं और दो भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपके कितने मौजूद हैं, ठीक है। उसके साथ साथ में आपके स्कोर पॉइंट कैसे स्कोर करेंगे वो भी देख लेते हैं। तो a team score a point, team कैसे स्कोर करेगी, जब आप दूसरे के पाले में बॉल को डाल दोगे, गिराने में सक्षम हो जाओगे। ये volleyball में लिबरो क्या नहीं कर सकता है, ना वो कैप्टन बन सकता है, ना वो अटैक कर सकता है, ना वो सर्विस कर सकता है, ये सारी की सारी चीजें उसके साथ साथ और क्या नहीं कर सकता वो कमेंट में बताना भाई आप लोग अपनी नॉलेज के हिसाब से। ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आता है कि लिबरो क्या नहीं कर सकता है, तो ये क्वेश्चन बताना है आपको एग्जाम में क्या क्या आएंगे। तो by successfully landing the ball, आराम से अगर आप बॉल को इस पाले में से इस पाले में गिराने में सक्षम हो जाएंगे तो आप एक पॉइंट ले लेंगे। When the opposition team commits a fault, यानी कि दूसरी टीम कोई गलती करती है, जैसे कि दूसरी टीम के एक ही प्लेयर ने दो बार बॉल को उछाल दिया तो आपको पॉइंट मिल जाएगा। दूसरी प्लेयर की टीम ने चार बार बॉल को टच कर दिया, एक दो तीन चार टच हो गए तो आपको पॉइंट मिल जाएगा।
बस ऐसे ही और भी बहुत सारी चीजें हैं, और क्या-क्या कर सकते हैं वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं। When the opponent team commits fault and when the opponent team receive penalty, अगर पेनल्टी मिले किसी भी तरीके को अपोनेंट टीम को तो भी आपको पॉइंट मिल सकता है। तो स्कोर हो सकता है आपका जब ये ये काम हो। टू विन ए सेट, अगर सेट को जीतना है तो क्या टोटल होते हैं इसमें पांच सेट। कितने सेट होते हैं? पांच सेट। पांच में से कोई तीन जीत गया तो सीधा विनर है, सीधी बात है। एक दो तीन चार पांच, इनमें से जो तीन जीत गया अगर तो वो विनर है ही। लेकिन मान लो कि आपका एक दो तीन चार, ये ए टीम ने जीत लिए, ये बी टीम ने जीत लिए, बराबर हो गया मैच, तो बराबर हो गया मैच, तो बराबर में क्या करना है, तो आप देखेंगे won by the team which first score 25 point, तो 25 पॉइंट जो जो पहले कर देता है, 25 पॉइंट के आपके चार सेट हो जाएंगे डायरेक्टली। लेकिन अगर पांचवा ड्रॉ हो गया, डायरेक्टली चार ड्रॉ हो गए, तो पांचवा क्या रहेगा, यानी कि दो पॉइंट तक आपको यहां पर देखने को मिलेगा कि in the case of 24-24 tie, अगर दोनों के 24-24 हो गए हैं तो आपका counted until two points lead to achieve, जैसे कि 25वें पॉइंट को छोड़ के, यानी कि फिफ्थ सेट को छोड़ के, फिफ्थ सेट को छोड़ के बाकी अगर हम देखें तो 25 पॉइंट पे गेम खत्म हो जाता है डायरेक्टली देखा जाए तो। अगर सोच के देखो कि पॉइंट नहीं हो पाया, एक टीम ने भी 24 पॉइंट कर दिए, दूसरे ने भी 24 पॉइंट कर दिए, तो कैसे विन होगा? 24-24 हो गए तो आपका 25 वाला जीत जाएगा? नहीं जीतेगा 25 वाला। इनमें तो सिस्टम था कि जिसने 25 पॉइंट कर दिए वो जीत गया, ठीक है। क्या पांचवें में भी ऐसा होता है? नहीं। पांचवें में क्या होगा कि जिसने 24-24 कर दिए, ठीक है, टाई हो गया, 25वें के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 25वां पॉइंट नहीं है, 24 के बाद में 26वां लेना पड़ेगा, यानी कि दो पॉइंट एक साथ लेने पड़ेंगे एडवांटेज, और फिर उसके बाद में विन। जैसे कि एक का 24-24 चल रहे हैं, अब इस वाले ने एक पॉइंट ले लिया तो क्या ये 25 हो गए इसके पास में जीत गया? ये नहीं जीता, ये इसके पास 24 है, इसके पास 25 है, कभी नहीं जीतेगा। अब कंटिन्यू एक और पॉइंट ले लिया, 26 हो गए तो जीत जाएगा, यानी कि दो का गैप होना चाहिए बीच में, या तो वो 24-26 पे जीत सकता है या 27-25 पे जीत सकता है, या हम यूं कह सकते हैं बढ़ते बढ़ते आपका 30 हो गया एक का और एक का 31 हो गया, क्या जीत जाएगा? नहीं, इसके 32 होने चाहिए। समझ गए कि नहीं समझे? आसानी से कि दो पॉइंट एक साथ लेने पड़ेंगे 25 के बाद में, तभी जाके पांचवा सेट विन होगा। और ये इसकी कोई काउंट नहीं है आने तक। बैडमिंटन में ये फिक्स है, क्या volleyball में ये फिक्स है? बताना कमेंट करके, ठीक है। तो नो फिक्स येट, उसके बाद में to win a match, match को जीतने के लिए क्या करना पड़ेगा, won by a team win three sets, तीन सेट जीतने पड़ेंगे तब जाके आप मैच जीतेंगे। अभी पांच सेट में से एक सेट जीते तो एक सेट जीते आप, दूसरा सेट जीते तो सेट जीते, तीसरा सेट जीत गए कंटिन्यू तो आप कंटिन्यू क्या बाद में भी जीत गए तो भी आप विनर हैं, ठीक है। उसके बाद में a case of two two tie the deciding fifth set of fifteen point, तो आपका जो पांचवा सेट है वो कितने पॉइंट का होगा भाई, जो मैंने पीछे आपको बात बताई, ये जो समझाया आपको directly, in case of twenty twenty tie player continue until the two points. ये बात कहां पे लागू होती है, इसको समझने के लिए आपको ये पढ़ना पड़ेगा ध्यान से। ये देखो यहां पर लिखा हुआ है डायरेक्टली, अगर मान लो तीन सेट है, in case of two sets, एक second, in case of two sets tie, in case of two sets tie the deciding fifth set, जो पांचवा सेट होगा वो 25 का नहीं होगा। जो पीछे चल रहा था 25 का और 25 27 लेने हैं, वो सिर्फ और सिर्फ चार सेट तक लागू थे चीजें, वो बातें। अगर मैंने आपको ये बता दिया कि वो वाला सेट उसके लिए लागू था तो वो बात नहीं है उसके लिए लागू भाई। यहाँ पर इसको दोबारा से ध्यान से पढ़ने की जरूरत है, इसलिए पूरी वीडियो देखनी चाहिए, बीच में ही नहीं आपको छोड़ के भाग जाना है। तो in case of two two tie, यानी कि दो इसके हो गए और दो इसके हो गए, तो जो पांचवा सेट होगा वो पंद्रह पॉइंट का होगा with a minimum lead of two points. तो इनमें भी आपकी दो पॉइंट की लीड चलेगी भैया, जैसा वहां पर चल रहा था, लेकिन पॉइंट का कितने का होगा, पांच का, वहां पे कितने का था, पच्चीस का। अब दोबारा से इधर सुनो, तो जो पच्चीस पॉइंट की बात कही मैंने, वो पच्चीस पॉइंट की बात सिर्फ और सिर्फ एक, दो, तीन और चार सेट तक थी। अगर ये चारों सेट पच्चीस के ऊपर बात करते हैं तो ये चारों पच्चीस के साथ डील करते हैं कि चौबीस चौबीस वाला जो रूल है वो इन पे लागू होता है। और अब ध्यान से एक चीज और सुनो मेरी, कि जो पांचवा सेट होगा वो कितने का होगा, वो पंद्रह का होगा। तो जो पंद्रह का होगा उसमें भी आपके दो पॉइंट आपको लेने पड़ेंगे कंटिन्यू, एक ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली आप एक ही पॉइंट लेके जीत जाएंगे। तो बात समझे कि नहीं समझे? जिसको नहीं समझ में आई तो वो यहां पर ध्यान से सुनो। एक सेट टीम ए ने जीता, ठीक है, सेकंड सेट टीम बी ने जीता, थर्ड सेट टीम ए ने जीता, फोर्थ सेट टीम बी ने जीता, ठीक है। तो अब टीम ए और टीम बी दोनों के मिला के, टीम ए और टीम ए के पास में कितने हो गए, दो सेट जीत गए भैया, ठीक है। बी भी दो सेट जीत गई, दो सेट, तो ये टाई हो गया डायरेक्टली। चारों सेट कितने पॉइंट के थे, 25 पॉइंट के। तो अब टाइम बचाने के लिए भैया पांचवा सेट कराना है, तो ए और बी दोबारा एक सेट खेलेंगी और एक सेट जो खेलेंगी वो कितने पॉइंट का होगा, 15 पॉइंट का। तो बात समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है। बाद में कई लोग वीडियो में कमेंट करेंगे सर आपने पीछे कुछ बता दिया, वो बता दिया, ये बता दिया। देखिए human errors, human errors are possible, हो सकते हैं। I am not a machine, मैं मशीन नहीं हूं। और जो वीडियो आपकी ये बन रही है, ये बन रही है रात के टाइम जब सारी एनर्जी खत्म हो चुकी है, तो ठीक है। तो फिर भी हम कोशिश करते हैं कि आपके लिए कुछ ना कुछ बढ़िया मिल जाए, आपको कुछ ऐसी चीज़ें मिल जाएं जो आपके लिए हेल्पफुल हो। तो क्या आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके भैया प्यार ज़रूर देना और वीडियो को लाइक करके हमारा मनोबल बढ़ाना। Physical Education को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचानी है। और किसी भी एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, जो भी आपके एग्ज़ाम्स हैं, there are lots of exams TGT level, PGT level पे जो होते हैं, तो आप डायरेक्टली संपर्क कर सकते हैं double nine one zero eight four zero nine four nine पर, या फिर आप हमसे मिल सकते हैं live class, free free live class 5 बजे हम आते हैं, टीजीटी पीजीटी अड्डा 24/7 यूट्यूब पे लिख लेना, टीजीटी पीजीटी अड्डा 24/7 या Monu madhukar सर्च करके आप डायरेक्ट आप मिल सकते हैं। और मैं एक चीज़ बात बता दूं आप सभी को कि हमारे बहुत सारे बैचेस भी चल रहे हैं, तो उसमें भी आप एनरोल हो सकते हैं। और अगर आपको WhatsApp group में जुड़ना है तो WhatsApp group का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे बहुत सारे। टेलीग्राम का भी है, फ्री क्विज का भी लिंक है, वैकेंसीज का भी लिंक है जहाँ पे बहुत सारी वैकेंसीज आती रहती हैं। इंस्टाग्राम का लिंक है तो इंस्टाग्राम पे मुझसे जुड़ो, पर्सनल कोई सवाल है तो वहाँ पूछ सकते हो। तो ऐसी सारी क्वेरीज के लिए आप हमसे डायरेक्टली मिल सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, Physical Education जिंदाबाद। मैं अलविदा लेता हूँ, शेयर कर देना वीडियो को, प्यार दे देना।